नमस्काल एक्शन डिप्ले नाम की एक मूवी थी अक्षे कुमार और अश्वर्या राई की और उसमें एक गाना था जली तो बुझीना कसम से कोईला हो गई इस तरह का एक गाना था या बच्पन में आप जब कभी स्कूल या कॉलेज में जब खेलते विलते होंगे या दोस्तों के साथ मस्ती मजाग करते होंगे तो मुंबई में तो जादे तर करके यही करते हैं कि जब किसी को भी चिड़ाना होता है तो एक ही शब्द यूस किया जाता है जली क्या जली क्या जली क्या इस तरह से बोल बोल के सामने वाले को चिड़ाया जाता है पर मजाक मस्ती अपनी तरक आज हम एक ऐसी बिमारी के बा अधोगत अमलपित याफिर पेट साफ होने के बाद जो मल मार्ग है वहाँ पे एकदम जलन होना मिर्ची जैसा आग जैसे एकदम लगना तो उस बीमारी क्यों होती है उसके लक्षण क्या-क्या है और उसके लिए आप क्या इलाज कर सकते हैं आईरवेद में क्या-क्या डीट सही लिखा है वह जानकारी हम आप तक लाकर देते हैं तो चलिए उसी में से आज एक टॉपिक के बारे में बात कर रहे हैं जिसका नाम है पिछवाड़े में जलन होना पिछवाड़ा बोलो या फिर आम अगर अच्छे से शुद्र सब्दों में कहा जाए तो अधोगत अमल किया होगा कि जब कभी साफ होता है साफ होने के बाद अचानक से वह जो मल मार का एरिया है वहां पर जलन जैसे लगता है अईह सेलन होती है यहां's में यह क्यों होती है तो कई बार लोग इसको confuse रहते हैं कि कई हमको पाइल्स तो नहीं हो गया है, भगंदर तो नहीं हो गया है, अर्स, मश्रा, यह जो अलग-अलग नाम बोलते हैं, वो तो नहीं हो गई है, पर जब वो डॉक्टर को चेक कराते हैं, या कई बार जो उनकी रिपोर्ट भी की जात है, तो वो देखने के बाद पता चलता है कि यहां पर तो ऐसा कुछ नहीं है, पर जो जिसे यह तकलीफ है, वो हमेशा बोलते रहता है कि नहीं, मुझे जलन हो रही है, और हर बार जब मैं सहुचा ले जाता हूं, तो मुझे जलन होती है, तो यह है क्या, तो आईर्वेद क सुनते ही हमारे दिमाग में क्या आता है कि ईसे इट उपर की तरफ होती है ठीक है कई बार हमने देखा होगा कि खाया पिया सीने में जलन हो रही है या फिर खट्टा-खट्टा पानी आ रहा है औहला पानी या है या बहुत जलता है तो कई सारे लोग पानी पीके इसा उल्टी करके निकाल देते हैं और उल्टी करने के बाद उनको अच्छा लगता है तो ऊपर की आपने हमेशा सुना होगा यह नीचे की जलन हो रही है वह उर्ध जड़ का अमलपित टिके ओपर यही जो आपका खाना है फिक से न पशने के कारण और सड़ सड़ कि यह और कई गुना जादा इसकी जो सड़न है यह अ यह बहुत ज़्यादा बढ़कर आपके नीचे की तरब जाते हुए फिर डियोडिनाम इंटेस लार्ज इंट्रस्टाइन ये सब जगह भूमगाम के जब मल मार्ग से वो निकलता है तो उस जगह पे वो जलन करने का काम करता है इसे ही आईरवेद में अधोगत अमल पित्त बोला है या हम इसे आइसे बोल सकते हैं कि ये नीचे की एसी डिटी है और ज्यादा तर लोगों क खटा खाने की आदत है उनके साती होता है खटे कई लोगों को नमक ज्यादा खाने में इंट्रेस्ट्स होता है खाने के उपर एक्स्ट्रा नमक डाल के लेना या फिर पानी पूरी उरी वाले के यहां पर जाते हैं तो थोड़ा ज्यादा उसमें नमक या थोड़ी सा मिर्ची थोड़ा तीखा तड़का लगा कर देना क्योंकि जब तक जीब और बाकी सब जगह जलेगी नहीं तब तक मज होती है अब पानी कई बार मैंने इसके उपर बहुत सारे वीडियो जाले हैं मैंने समझा समझा के शायद हो सकता है कि मेरा बुढ़ापा पूरा हो जाए इसी में फिर भी आज भी ऐसे कई लोग है या जो मुझे पेशेंट्स मिलते हैं उसमें से 90% से ज्यादा पेशेंट जबर दस्ति पानी पीपी के बीमार है फिर भी सुबा वोगे आधा लीटर एक लीटर चुबा उठकर क्या बोलते हैं कि पूरा नारियल पानी का पूरा 600 ml 700 ml नारियल पानी पीना यह एक्स्ट्रा पानी पीपी के क्या होता है उनको लगता है कि हम पानी पिएंगे तो कर देता है तो क्या होता है एसिट की क्वांटिटी तो बढ़ गई रहती है पर क्वालिटी कम हो जाती है यह आप सभी ने जो साइंस पड़ा होगा आठवी-दसवी बारवी में तो उसमें दो तरह के एसिट पड़े होंगे एक एक डालूटेट अब यह जो डालूटेट जो होता है वह भी एसिट होता है पर उसमें ताकत नहीं हो दी और यह जो कॉंसेंट्रेटेट होता है थोड़ा से भी जला सकता है तो जब ज़्यादा पानी पी-पी के या कोई भी पित्त बढ़ाने वाली चीजे कर कर गे चादा च चलो तो पिछवाड़े में जलन को हम क्या कह सकते हैं पीछे की या अधोगत अमलपित्त अब आपको जब अधोगत अमलपित्त होगा तो इसके साथ और क्या-क्या लक्षण होंगे वह भी आयर्वेद में बोले हैं तो एक तो पीछे बहुत जादा जब पेट साफ होगा होगा उसके अलावन और क्या लक्षण आपको दिखने मिल सकते हैं घिससे की आप समझ सकते हैं कि आपको अधोगत अमलपित्त की तकलीव है तो जलन के साथ ऐसा होगा कि आपको बहुत ज़्यादा प्यास लगने के संसेशन होगा बार बार मूँ सूखने का संसेशन आपके शरीर में होगा यह हो सकता है या कई सारे लोग के साथ ऐसा होगा कि बहुत ज़्यादा जलन होता है और जब मल निकलता है तो मल निकलते समय कई बार इतना ज्यादा जलन जैसे लगता है कि आँखों के सामने चक्कर आने जैसे लगता है या पूरा काला काला दिखने लग जाता है इस तरह की तकलीफे होंगी कई सारे लोगों को जब मल होगा तो वो मल का जो कलर है या तो एकदम पीला कलर का या एकदम काले कलर का मल होगा या तामबे का जो कलर होता है उस तरीके का या हरे हरे कलर का जो मल है वो निकलेगा उसमें से बहुत ज़्यादा दुरगंध आने की तकलीफ भी हो सकती है जलन होने के सा साथ और जब यह लंबे समय तक continue चालू रहेगा तो धीरे धीरे जब यह acid blood में जाना चालू होता है तो कहीं सारे समस्चाएं हो रही है तो उसमें सबसे पहले हमें किस चीच को इलाज करना तो वह अधोगत अमलपित जो एसी नीचे की तरब जाकर जलन कर रहा है उसे ठीक करना है ना कि जो स्कीन में कोट हो रहा है उसे पिर आप कुछ एका प्यास लगने के लिए दूसरी गोली क्या पहले जो प्याकी गोली अपट में ने डाला था जिसमें अम.'' वैसे एस में सब्सक्राइब करना है, कीया के को ठीक सोट करना है? थैख» है तो कि रहा है तो पित्त को ठीक करने वाले तीन रस हैं कौन से एक तो तिक्त रस तिक्त मतलब तीखा नहीं यह बहुत बार आपको पहले भी बता है तिक्त मतलब कड़वा होता है जिसे हम बिटर टेस्ट बोलते हैं तो बिटर टेस्ट वाली चीज़े हमें खाना चाहिए दूसरा मधूर जो थोड़ी सी मीठी चीज़े होती हैं मीठी आउशदियां होती है वो डाइट में लाना चाहिए और तीसरा जो कशायरस जो एस्ट्रिंजन टेस्ट होता है उस तरीके की चीज़े खानी है और क्या बन करना है खटा बन करना है नमक बन करना है ठीक है चलो यह क्लियर कई सारे लोग रात में 10 बजे के बाद तक जागते रहते हैं तो रात का दस से दो और दिन का दस से दो जो टाइम हैं वह पित अका contain Mm और अगर आप ड़ाग रहे हैं तो आपके शरील में बढ़ते ही रहेगा जो कि आपको हेर फॉल से लेकर बाल सफेज जल्दी होना और यह सब जलन ऐसे डूसब करेगा तो दस बजी के पहले रात में सो जाना है यह दूसरी इंपॉर्टन एडवाइस रहेगी आप लोगों के लिए तीसरा इसमें क्या औशधियां कर सकते हैं तो तीन से चार नुस्खें आपके ल कुष्मांड का नाम सुना होगा कुष्मांड जिसे की एशगार्ड भी कहा जाता है बाहर से हरा होता है अंदर से सफेद होता है कई लोग उसको कोहडा कद्दू कुछ भी कहते हैं तो चाहिए आपको पंकिन मिल जाए एशगार्ड मिल जाए कुछ भी मिल जाए सबसे अच उश्म जो उश्मा को पूरा दबा देता है खदम कर देता है तो यह वाला रस इसका ले सकते हैं कैसे ले सकते हैं तो 100 एमल इसका जो रस है वो जो गुड होता है दस ग्राम के आसपस गुड मिला कर वो ले सकते हैं या इसी जो पेठा है इसका पाउडर भी मिलता है तो आधे से एक चमची जो पाउडर है गुड के साथ खाना खाने के पहले सुबा और शाम दो टाइम यह ले सकते हैं पहला यह option कर लो अगर यह वाला option अच्छा नहीं कैसे बनता है अब तो इतना आप लोग सीखी गया होगे आयर्वेट बता यह किससे बनता है पांच महाभूतों में से एक दो तीन दो एलिमेंट से कौन से एलिमेंट से पहला अर्थ एलिमेंट और दूसरा वायू एलिमेंट तो मिट्टी और हवा यह दोनों मिल के खाइरस बनता है यह करता है स्तंभ करता है रोकने का काम करता है उन सारे वीडियो में आपको बताया था ठीक है तो अब यह जहां पर यहां पर चलन जनलं हो रही अक्सा पित्त के करण Правuation कर के इसको रोकने का है ठीक है तो मीट्टी डाल दो तो आग शान्त हो जाएगी सिंपल सा तो हरड ले लो वन फोर चम्मच उसके अंदर एक चीज और एड़ कर दो क्या मीठा हमको चाहिए था तो इसमें द्राक्षा क्या है मधूर है ठंडी है नेचर में तो एक दवा जो हरड वो थोड़ी सी गरम है बाकि तीन ठंडी दवाईयां और पर्फेक्ट कॉंबिनेशन हो गया है हरड के अंदर नमक को छोड़ के बाकि सभी रस है तो एक मस्ट बैलेंस कॉंबिनेशन है इस अधोगत अमलपित्य को कंट्रोल करने के लिए काउंटर करने के लिए तो वनफोर चमच हरड आट दस मुनक्का थोड़ी सी शहत थोड़ा सा मिश्रिया दादा चमच मिला के मास उसको एकदम पेश जैसा बनाओ और खाना खाने के पहले उसको चाट चाट के उसको खा लो या डारेक पानी के साथ कंपानी थोड़े से ले लो तो या तो कर लो या यह क्र लो इसके पाद तीसरा अगर लग लाखता है तो क्या घर है कि ये मेंगा है यह तो कि नहीं कर सकते हैं सबसे पहली चीजा क्या करना आमवला लेशा है रूखषन है ऑर ठंडा है नीचर में सबसे ज्यादा किस पर अच्छा इंपक्थ करता है तो तीनों दोश्यों पर इसका एक्षन है पर अच्छा है रूख्ष्य orang करने के कारण यह क्या करेगा जो वहां पर एक्ष्रा जो पित्त का अंदर के गील्यापन होता है पित्त किसे बनता है दो एलिमेंट से किसे जल से और अगनी से आप लोग को लग रहा हुए क्या यह बहुत सारा यह सब टेक्निकल वर्ड डाल रहे हैं और अगर आप रेगुलर वीडियो देख रहे हैं तो उमीद है कि आपको यह सारी महाभूत क्या है यह सारी चीजे बोल रहा हूं ठीक है चलिए तो पित्त किसे बनता है जल और अगनी महाभूत से ठीक है तो पित्ते के अंदर क्या है पानी भी है आग भी है आवला क्या है रूखा है तो क्या करेगा पानी को सुखाने का काम करेगा शीथ है ठंडा है निचर में तो जो गर्मी है उसको कम करेगा तो पित्ते के लिए परफेक्ट दवा है ठीक है और आवले के अ आधा चमच मिश्ट्री उसको भाई बारिक पाउडर कर लो नहीं है तो आउले का जूस ले लो चार चमच के आसपास 20 ml और उसमें थोड़ी मिश्ट्री मिला कर खाना खाने के पहले यह आप ले सकते हो सुबह शाम खाना खाने के कितनी देर पहले तो 5-10 मिनट पहले लेकर फ पंच कर्म की जरुरत है मतलब बीमारी इस लेवल तक बढ़ गई है कि उसको दबाया नहीं जा सकता तो बॉड़ी में शोधन करना चाहिए वैसे तो आईरविद में पहले शोधन और बाद में यह सब दवा बोली है पर कई सारे लोग को पंच कर्म किस्सा बहुत महंगी ल करने चाहिए तो यह था आज अधोगत अमलपित्त के बारे में जिसे की हम बोल सकते हैं पिछवाड़े में जलन होना या पिछवाड़े में आग जैसे होना जिसे नार्मल लोगों को चिढ़ाने के लिए बोलते हैं ठीक है तो उस गाने के साथ जली तो बुचीना कसम से को पॉला हो गई इस टॉपिक को ख़दम करते हैं इसके लावा आप कौन से टॉपिक देखना चाहते हैं कमेंट करके जरूर बताएं आपके कमेंट के अधार पर उस तरह की वीडियो जब लाने की कोशिश करेंगे इसमें से क्या समझ में नहीं आया वह भी आप कमेंट करके क्या अच्छा लगा क्या नहीं लगा कुछ भी करके मतलब कमेंट जरूर कर सकते हैं ठीक है तब तक के लिए स्वस्त रहें मस्त रहें